banayejao channel पर आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे moongfali ki barfi. बहुत ही आसान तरीका, सुंदर दिखने वाली वाइट barfi. सबसे पहले हम मूंगफली को भूनेंगे बिल्कुल धीमे धीमी आंच पर। ये बिल्कुल धीमी आंच पर भूनेंगे जिससे लाल या काली नहीं पड़े, सिर्फ छिलका इसका उतर जाए इतना भूनेंगे। और चलाते हुए धीमी आंच पर 5 से 7 मिनट तक भूनेंगे। ये मैंने भून ली है, भून के इनके छिलके उतार लिए हैं। फिर अब इनको मिक्सर जार में पीसेंगे। ये सूखा हुआ बिल्कुल लेना चाहिए। इसको पीसेंगे, रुक रुक कर पीसेंगे जिससे इसका ऑयल बाहर नहीं आए और आटे की तरह फाइन पीसेंगे। अब ये मैंने मिक्सर में चला लिया है, इसको आटे की चलनी से छान लेंगे। इसमें अगर कोई ख़राब दाना निकले उसको बाहर निकाल देना, इसमें नहीं आने देना, नहीं तो barfi का टेस्ट खराब हो जाएगा। इसको छान के देखो ऐसा बनाना है। ये मोटा वाला दोबारा से फिर से मिक्सर जार में चला के बारीक करना है। ये देखो हमारी शक्कर घुलने लगी है। ये अब उबलेगी, इसको 3 से 4 मिनट पकाएंगे। ये देखो मैंने छान के तैयार कर दिया है मूंगफली का आटा। ठीक है, इसमें अब 2 बड़े चम्मच मिल्क पाउडर, मिल्क पाउडर किसी भी ब्रांड का ले सकते हो। 2 बड़े चम्मच इसमें ये मिल्क पाउडर डालेंगे।
ये मैंने ताज़ी इलायची पाउडर बनाई थी। घर में पीसने से इसकी खुशबू अच्छी रहती, बाहर का इलायची पाउडर ज़्यादा खुशबू नहीं देता, इसलिए घर में तैयार करें तो बहुत ही अच्छा है। अब इन तीनों को अच्छे से मिला लेंगे। ये मेरे तीनों चीज़ें एक साथ मिल चुकी हैं। अब हम बनाएंगे चाशनी। इसके लिए ये कढ़ाई ली मैंने, भारी पेंदे वाली। अब हम चाशनी बनाएंगे। अगर हमारी मूंगफली एक कटोरी थी तो आधी कटोरी शक्कर, आधी कटोरी शक्कर है तो उसका आधा पानी ही डालेंगे। अब इसको धीमी आंच पे पकाएंगे। एक कटोरी शक्कर है तो आधा कटोरी पानी, 2 कटोरी मूंगफली दाना, उसकी आधी शक्कर, शक्कर का भी आधा पानी, इस तरह से रेशो रहेगा। अब इसको बिल्कुल धीमी आंच पे शक्कर को घुलने देंगे, तेज़ बिल्कुल नहीं करेंगे। शक्कर घुलने के बाद फिर मीडियम लो पे इसको पकाएंगे चिपचिपा होने तक। ये देखो मेरा डो तैयार हो रहा है। कढ़ाई भी छोड़ दी है, पूरा मिक्सचर इसमें आ गया है। इसको थोड़ी देर 2 से 3 मिनट चलाएंगे। अब मेरी चाशनी बनकर तैयार हो गई है, हल्की सी चिपचिपी हो गई है देखो। अब इसमें 2-3 बूंद केसर एसेंस डालेंगे। आप केसर भी डाल सकते हो, मैंगो का फ्लेवर डाल सकते हो, जो भी आपको फ्लेवर पसंद हो वो डाल सकते। अब इस गैस को बिल्कुल सिम या बंद कर लेंगे, जो भी आपको उचित लगे। मैंने कम कर दी है। अब इसमें मिक्सचर डालेंगे, धीरे धीरे डालेंगे और मिलाएंगे।
मिलाते जाएंगे, डालते जाएंगे थोड़ा थोड़ा करके और इस तरह मिलाते जाएंगे। गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे जलाएंगे और इसको डालते जाएंगे बराबर से। इसमें गुठलियाँ नहीं पड़नी चाहिए। अच्छे से चलाएंगे। मैं 2 चम्मच घी डालेंगे। नीचे बिल्कुल लगने नहीं देना, नहीं तो इसका कलर रेड हो जाएगा, वाइट नहीं रहेगा। इसको हमें वाइट barfi बनाना है, इसलिए आराम से बिल्कुल धीमी आंच पे चलाते रहना है। जो मैंने नाप बताया उसी के हिसाब से आप बनाना। जितनी मूंगफली उसकी आधी शक्कर, शक्कर का आधा पानी, इस तरह से इसका रेशो रहेगा। इसको नीचे बिल्कुल चिपकने नहीं देना है। इस तरह से ये हमारा डो तैयार हो गया है। मेरा 2-3 मिनट और चला के ये पूरा मिक्स हो गया है, बिल्कुल आटे की तरह गूंद गया है। आप इसको 10 मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। ये देखो मेरा 10 मिनट हो चुके हैं, थोड़ा ठंडा हो गया है। अब हम मैशर से इसको मैश करेंगे। मैशर को नीचे से थोड़ा घी लगा के इसको मैश करेंगे, एक जैसा मैश कर लेंगे।
मैशर नहीं हो आपके पास तो कटोरी या गिलास से किसी से भी मैश कर सकते हो। ये मैंने मैशर से इसको अच्छे से मैश कर लिया है, चिकना तैयार हो गया आटे की तरह। अब इसको बेलेंगे, बोर्ड पे रख के आप चौकोर आकार का बना लेंगे। इसको अपने अनुसार पतला मोटा काजू कतली जैसा बनाना हो तो पतली बेलें, barfi बनाना है तो थोड़ा उसको मोटा रखें। इसको आराम से बेल लेंगे। मोटा पतला आप अपने अनुसार कर सकते हैं। मुझे barfi बनाना है इसलिए मैं आधा इंच के करीब मोटा रखेंगे इसको। ये बहुत ही टेस्टी barfi बनती है, इसको व्रत में भी खा सकते हैं। मूंगफली, शक्कर, मिल्क पाउडर ही है इसमें। ये मैंने बेलकर तैयार कर ली है। अब इसके पीस काटेंगे। जितने बड़े आपको रखना उसके हिसाब से पीस काट लेंगे। आप पतली बेल के काटेंगे तो लगेगा काजू कतली है। थोड़ा ठंडा होने पे काटेंगे तो और अच्छे से कट जाएगी।
10 मिनट ठंडा होने के बाद इसको आप लोग काटना। ये barfi बनकर तैयार हो चुकी है। अभी गर्म है इसलिए थोड़ा सॉफ्ट है। इसके ऊपर आप चिरौंजी भी लगा सकते हैं, पिस्ता, चिरौंजी कुछ भी लगा सकते हैं इस तरह से। ये हमारी moongfali ki barfi बनकर तैयार है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। व्रत में भी आप इसको बना सकते हैं, प्रसाद में भी रख सकते हैं, इसलिए ज़रूर ट्राई करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छी लगे तो आप कमेंट्स करें।